नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग डाउटनट की इस वन शॉट की सीरीज में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो एक बारी आपके अमित भाईया फिर से आ गए हैं एक नए चैप्टर के साथ तो आज हम भाई कौन सा चैप्टर करने वाले हैं तो आज हम करेंगे बहुत ही प्यारा चैप्टर भूगोल का स्खनेज और उर्चा संसादन, मिनरल एंड इनर्जी सोसिस बहुत ही प्यारा चैप्टर है और इस चैप्टर के हम बात करूँ मैं आपको गैरंटी देता हूँ अगर इस चैप्टर को आप शुरू से लेके एंड तक देखते हो न कте आप ऊज में एब गए जहना जो मानचित्र के प्रशन आते हैं सुरू हम और जहाँ है तो में हमेशे बोलता हूँ चाहिए भूल पढ़ोचाए इतियास पड़ो को इब चेप्टरबसों नाम को समझ लिए नाम में बोल किया रहा है क्योंकि हम बढ़ करें और दस्फीckी बहुल की बाद करें तो यहां पर संसाधन को जादा हमने पढ़ा है मैं बने Sons Num संसादन आपका तो जितनी संसादन आते जा रहें आते जारे आते जारें और इसकी बात करें तो यहाँ पे खनेज और संसादन की बात हो रही है तो हमने संसादन को बहुत सारे माट लिया। सब consume के सब्सक्राइब करने वाले हैं आप सामने जो तस्वीर देख रहे हुए हैं तो इनकी हम बात करेंगे क्या खनिश स्रक यही होते है या कुछ और ज्यादा होते हैं या कुछ और ज्यादा होता है इनको दे जूना और जो चीज किस से बनियता और वह चेलती वाई उर्जा से चलती है, तो उर्जा और खनिज के बिना हमारा जीवन जो है वो बिल्कुल ही अदूरा है हम इमेजिन भी नहीं कर सकते अपने जीवन को आपके बुक में एलाइन दे रखी है कि सुई से लेके जहास तक हर चीज जो है किस से बनी हुई है, खनिजों से बनी हुई है और मैंने आपको संसाधन की क्या definition बताई थी, क्या परिवाश बताई थी कि कोई भी प्रकरती में ऐसी चीज मौझूद जो है जो हमारी जरूतों को पूरा कर रही है, उसको हमने क्या बोल दिया है संसाधन, तो हम बात करें खनिज की और उर्जा की, इसको हम क्या बोलते हैं इसको भी हम संसाधन की तोर पर भी देखते हैं क्योंकि यह हमारी जरूतों को पूरा कर रहा है, इसके बना हमारा जीवन जो है वो अधूरा है, तो I hope आपको चैप्टर का सार है, वो बहुत अच्छे जवाय किलियर हो गया होगा अच्छा, अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा आपकी बुक की तो जैसे आप NCRT उठाओगे, तो आपकी बुक में सबसे पहला आपका यह वाला एक्जांपल दे रखा है और यह एक्जांपल मैं बताओं तो मिरको बहुत ही घटिया लगा आपनी किताब खोलोगे, तो यह हैवन करके एक लड़का है है ना, और यह अपनी पिताजी के साथ ना, जा रहा है गई है ना, और गौहाटी आया हुआ है गाउं से गौहाटी आया हुआ है और जब यह आ रहा होता है ना, रस्ते में तो रस्ते में जो यह क्या देखता है घर के आकार वाली अजीब से चीज़ों को देखता है घर और रसोई के आकार वाली अजीब से चीज़ों को देखता है अब यह बहुत ही बेपकूफ लड़का रहोगा मुझे नहीं पता है इसका कोई सेंस नहीं है अगर आप एक्जांपल पड़ोगा आपको हसी आएगी तो यह देखता है कि मतलब यह समझाने के लिए आपको बताएगी आपको बताएगी लेकिन बच्चे इतने भी प्रिप्शन होता है इसका मतलब सोचके देखो मैं सिसलिए पढ़ा रहा हूं आपको क्योंकि आपके आपकी आपकी आपका से पापा यह जो घर जैसे बने जो श्रक्चर है इनकी जो समरचना घर जैसी दिखरी है हमारे जो रसोई जासे आकार के जो चीज है चलती हों में बिध्यार का और जितनी भी चीषय चल नहीं है यह सब न सब जन सकते हों किस से बनी वहई है कि रही है कि बीटा यह जो चीज जो आप देख रहे हो यह घर यह रसोई नहीं है यह वाहन है जो कि किस से बने हुए है खनिजों से बने हुए है और और उर्जा से चल रहे हैं आप इतना बेब को बच्चा होता है इसको इतना नहीं पता होता है ना चलो कोई बात ने खेर छोड़ो तो यह एक अब यह उद्धार्ण दिया गया है समझने के लिए कि खनिज से क्या क्या चीज़े बनी होती है तो आप सोच के देखो कि जितने भी बाहन आप देखते हो या तो अपने रस्ते पर जो भी आप साइब से लेकिए आप जाहाज तक ले लो यह सब किससे बने हुए होते हैं यह हो इतना क्लियर हो गया होगा अभी हमने खनिज की परिवाशा नहीं समझे परिवाशा पर आएंगे एक चीज पर आएंगे चिंता मत करो आपको शुरू से लेकर एंट तक रहना है मेरे साथ में चलिए अब बात कर लेते एक और उधार्ण दे रखा है अब यहां पर बताय कितना बड़ा रूल होता है सुबह उठके टूथ प्रस्तब करते हैं दान तो साफ करते हो ना कि सर वो तो भूल जाते हैं कभी-कभी कर लेते हैं चले कोई नहीं डेली करना चीए तो जेखो अब बात करें किसकी बात हो यह आपर पूथ पेश्ट की बात हो यह दंत मंजन क मिलता है नदि और से मिलता है जो गारी नदियां होती है रे मिलता हमें टो नम षनसा सा तो चया है आपके लमजने करने क्या इस फयाँ अब है घर्शक, अब घर्षक अमलब क्या होता है, चूना पथर्ख, जो होता है यह के ना कहीं इस्तमाल होते हैं हम बात करें, ऐलुमिनियम औक्साइड वा विविन फॉस्फोेट खनिस स्वक्ष्शा मेंं but करते हैं और हम बात करें चीजे कि पूठ पेस्ट कि बात करें चोना पक्त्तर हो गया है हम यहां पर बात करें możliय मैं कने यह अपके सुखिता में मड़शने में साफ करने है करते बरश करने के बाद पीले तां उस सफीज हो जाते हैं यह से हो जाते हैं एक और इसमें खनवी जो होता है, जिसकी बात हो रही हैा, अब अब फ्लूराइट की, हैना, फ्लूराइट की हम सम्माद करें, यह किस चीज में होज़ता है? तो दांतों में जो किविटी आजाती है, निसमें सड़ी जाती है, का सिर्टी आजाती है, वह हमें जो है pro floo할it नामक जो है किस से प्राप्त होता है यह फ्रूराइट नामक जो है उससे प्राप्त होता है तो यह आप देखो कौन कौन से खने जो गह करना पथर भगरव गया यह क्राइवस अज़्यूराइट की बात और हो Archives फ्लूराइट से प्राप्त होता है ये खनेज होगे अच्छा आगे बढ़ते हैं अधिक तर दंत मंजन जो है टितेनियम ऑक्साइट से सफेद बनाया जाती है अच्छा अब जो मंजन का जो आप देखते हुना वाइट कलर का होदा है कोल गेट की बात करूं मैं अब भाई मै सारे खनेज जो हमारे प्रकरति में वसे हुए हैं इंसे मिलकर बना होता है और सब नबने होते हो वो हमारे जीवन में कितने महत्पूर हैं अच्छा हम बात करने थोड़ा सा खनिज क्या आपके खाने में भी होते हैं खनिज जब आप खाना खाते हो तो आपने देखा होगा कभी-कभी जब बीमार वगरा पढ़ जाते हो कुछ भी हो जाता है तो यहां पर डॉक्र बोलते न उत्ता भी हमें उसे पोश्टिक मिलता है उसमें जो खनिज होते हैं उसकी मात्रा बहुत कम होती है लेकिन वह बहुत जादा होती है मतलब वह बहुत जरूरी है अगर वह ना मिले तो दिक्कत हो जाएगी हमारी बॉड़ी को कितना होता है सिर्फ जीरो दशम्मलब तीन पर पूर और गुड़कारी है कि इनके बिना जो है हम 99.7% भोज परदार्तों का जो भोग नहीं कर सकते मतलब कहने को तो 0.3% ही है खनिज हमारे बॉड़ी में उसकी जरूरत है लेकिन अगर यह ना हो अगर 0.3% ना हो तो यह जो है ना यह तो हम पचाई नहीं पाएंगे 99.7% जो है हमारे भोजन उसको हम पचाई नहीं पाएंगे वो किसी काम का है होगा ही नहीं अगर यह 0.3% भाग इसमें नहीं है तो तो कहने का मतलब क्या है मैंने बोला ना कि सुबह से लेके शाम तक आप खनिजों की बीच में रहते हो खनिज आपके अंदर बसे हुए हैं जीवन का बहुत थी अभिन हिस्सा है और आप संसाधन का हिस्सा है कि यहाँ पर तो और इसको पूरा definition हम तोड़ेंगे, तोड़के इसका मतलब निकारेंगे, बहुत चीज से, बाकी आपको याद हो जाएगी, आप के अमित वही आपके साथ है, तो डरने की यह बात है, है न, रिलर्ट तो पहले भी दिया है, तो प्राकर्तिक रूप में उपलब्द एक समुर रोल नहीं, यह कैसे बंद रहे है, इनका निर्माड कैसे हो रहा है, तो प्रकर्तिक रूप से हो रहा है, प्रकर्ति जो है, प्रकर्ति ने इसे जनम दिया है, जब इंसान इस प्रतिवी पे नहीं ते उससे पहले के खने जाए इस प्रतिवी पे, तो यहाँ पर इंसानों का तो पहली चीज क्या होगी देखो तोड़ों से पूरी डेफिनेशन को तोड़ लो पूरी परिभाशा को तोड़ लो क्या बोला जा रहा है प्रकर्ति प्राकर्तिक रूप में उपलब्द एक समरूप प्रदार्थ अच्छा अब यहां पर दूसर सब्सक्राइब पहले पहले समरूप प्रदार्थ यहां पर जिसकी क्या है जिसकी एक निश्चत आंतरिक संरचना यह समझेद लो निश्चिद्आन्त रचनगा होती है इंटर्नल स्ट्रक्चर उसका structure है अब ऐसा थोड़ना है कि आप एक बाल्टी पानी ले लो चाहिए आप पूरी नदी ले लो यह जो structure है यह तो सेमी रहेगा ना यह जो इसके आंतरिक संरचना है यह तो बदलेगी नहीं इतनी आप फॉर्मले वगरा देखते हो सबका जितने भी आप फॉर्मले देखते हो और यह जो पानी हो गया कुछ भी ले लो आप सॉल्ट हो गया तो उनका पडलर क्या होता है एक आंतरिक संरचना होती है उनका एक structure होता है जैसे हम वाटर की बात करें एस्टू कि मेरे को वाटर का ही पता है तो एस्टू हम बात कर प्राकर्तिक प्राकर्तिक रूप में उपलब्द है एक समरूप प्रदार्थ है जिसकी क्या है एक आंतरिक संरचना होती है उसको हम क्या बोल देते हैं उसको हम खनिज बोल देते हैं हम बात करें भारत में तो भारत में आप भारत की बात करें पूरी दुनिया की हम बात कर लिए है उसमें कुछ बहुत जादा मैत्पून है कुछ बहुत कम मिले हमें या आप बोल सकते हो बहुत बहुत कुरूशल थे जैसे हैं तो कुछ आट हैं कि इसकी है हर एक चीज वह सोच के देख हो आप तीवी सामने पूरी स्क्रीन लगी हुई है यह बहुत से जिस फोन से आप मेरा वीडियो देख रहे हो, उसमें भी बहुत सारे खनीजों का इस्तमाल हुआ है, उसकी पूरी बॉड़ी, वो जो चिप होती है ना अंदर, वो वो सब सामने कैमरा जो लगा हुआ है, यह पीवी रख्ची हुई है, यह लाइट है, यह सब किससे बनी हुई है, खनीजों से बनी हुई है, तभी तो मैंने बोला, केक सुई से लेके, जहाज तक सब कुछ किससे बना हुआ है, खनीजों से बना हुआ है, और डेफिनिशन की बात है तो definition यह एक्जाम में छापके आ जाना समुरूप का मतलब होता है एक जैसा समुरूप प्रदार ठीक है जिसकी क्या एक आंतरिक एक निश्चित एक देखो निश्चित पर रहे हैं निश्चित क्या है निश्चित बलब ऐसा निया कि उनका श्टक्टर चेंज होता रह करते हैं अब बात कर लेता है किसकी अच्छा आपके निश्चित में दे रख़ा है दो चीज दे रख़ी है एक दे रख़ा है जैसे एक दे रख़ा है भूगल विदो और दूसर दे रख़ा है भूव एग्यानिक है ना तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है आ जाता है कभी लेकिन हम बात करें अगर भू वेग्यानों की है ना काहँ पर दूब यह जो निर्माण के इसे हुआ इनकी उत्पत्ति इसको डीप रिसर्च कौन करता है मतलब सिर्फ किसके बारे में पढ़ते हैं जैसे हम बात करें भूल विद के बारे में यह क्या करें यह पूरे अर्थ क कि इक खंजयों की निर्माढle की प्रिक्रिया के आयों क्या है है ना इनकी जो यह किस भौतिक और रसाइनेक प्रिगरिया से जन्म हुआ है इनका, यह सब कौन पढ़ता है बई तो यह सब पढ़ते है बई भू बग्यानिक, तो आई होप आपको इतनी जो चीजें हैं यह आपके आसपास हो रही है है ना तो आप इसे अगर कहानी की तरह पढ़ोगे कहानी मतलब एक केश टड़ी की तरह पढ़ोगे तो आपको बहुत अच्छे से जो है यह चीज़े के लिए हो जाएंगी ठीक है ना चलिए आगे बढ़ते हैं अच्छा अब बात कर लेते हैं ख्रिश्ट क्या बारे में खरिव किए बढ़ार मतलब इसका हम यहां पर यह चीज़ों होती यह जो गोहते हैं ना वह अलग-वहृतिक और इसनीक परprofit यहां खनिजों का जनम जो होता है, जैसे हम बात करने खनिजों है, इनका जनम जो होगा, तो इस पे ध्यान देना ज़रा बहुत तिक और रिसायनिक, मतलब बहुत तिक मतलब फिजिकल और यहाँ पर रिसायनिक का मतलब क्या है, कैमिकल, इसका मतलब क्या हुआ सर, देखो जैसे खन होता है इनका बजन की बात कर रहा हूं मैं और इनकी जो softness और hardness होती है यह किस चीज़ पर नरवर करती है तो यह जो है बहुतिक और रशायने करती परस्तितियां उन पर नरवर करती है बहुतिक का मतलब फिजिकल तो जैसे वह जो खनेश है चारश कितना अंदर है उसका कितना प्रैशर लग रहा है उसका देंसिटीव नहीं घड़े कर रहे हो कीमिकल रेक्शन का मतलब रसायनिक गदविधी का मतलब यह होता है कि जब कोई भी किसी चीज के फॉर्म में चेंज आ रहा है जैसे आपने क्या किया भाई आप ने लाल में पीला मिला दिया तो एक नई रग बन गया तो एक यह काइंड ओ केमीकल लेक्सिन होते हैं तो बात करें रसानेक प्र की आर यह सूर्य के भाइब प्रकरियां के बात करें यनी की रोश्नी आती है रोती है विए चाने टूरोड के गढर्वर्व रंग में change आ रहे हैं तो यह सब किसका रोल होता हाई चीजह मिलकर क्या करवाते हैं उससे भी बहुत जाड़ा नर्बर करता है कि हमारे जो खनज यह हैं वो कैसे होंगे उनका रंग कैसा सब बंब करता है कि वह झो जो खनिश है वो किन परस्तितिए कि क्या क्या होई है तो क्या हिआ हिं पता है इस से जादा अब तो मैं नहीं बता सकते है डिटेल में अब तो समझे में आ गया होगा ठीक है ना चलिए तो आई होब आपको इतनी चीज़ें वह किलियर हो गई होगी अच्छा अब बात कर लेते हम किसके बारे में खनेजों के भंडार के बारे में यह एक चीज रह गई थ रहे इसे हम इंग्लिश में बोलते हैं इंग्लिश में बोलते हैं सेडिमेंटरी रॉक्स है ना और आप देखोगे जलोड जमाओ की रूप में महासागर की जल में और यहां पर लाश्ट मुंट दे रखा धरातली चटानों के अब घटन के दवारा अब यह क्या दे रख्क तो यह तीनों चटानों के नाम दे रखे हैं एक तो आगने चटान जिसे हम इग्नियस रॉक बोलते हैं एक रूपांतरिक चटान जिसे हम क्या बोलते हैं जिसे हम बोलते हैं मैटमॉफिक रोग तीसरी हो जाती है यह अवसारी चटाने जिसम सेडिमेंटरी रॉक्स बोलते है यह चक्टाने हमारे परिस्तिविये पपड़ाइं घजाती है तो पहले इनके बारे हम बताने से पहले यह बताँगा आपको कि यह चट्धाने उत्पंद कैसे यह वीट सो से ठोड़ा सा घटके टॉपिक है लेकिन थोड़ा सा आपको बेस्किले हो न तो आप उलगे कि हाँ किसी टीचर न न बढ़ाया था था इसको जनम किस ने दिया हैMusik याद रखना यह जो आगने चक्टान ovat माइबाप है यह भूढ है दूसरी चतनों का जरब हगा है एक हता है तो यह जो चतर नहीं अपने रूप बदलते रहती नहीं टो हैया चर्ठाने जब मुट Coronavirus नहीं नहीं ठीक है चले तो तो फीशे चल लेते हैं अब आपको पता होगा कि यह हमारी जो पृत्वी है यह जो दिखाई देती आपको जयोट शेप में हैं ना एक आप बोल सकते हो कैसा कैसा आकार बोल सकते हो इक काइंड ऑफ जयोट शेप है बिल्कुल गूल भी नहीं है तो हमारी बूलते ह他的 कम रखना यह जो ऊपर इभारी मवारी जो देख रहे हो जहां closure पैंसान रहते हैं करीबर अ较श्क कंष्क्रीमी नटर है दरती के 본 तेस्तर कंष्किन एंदर चले जाओगे तो उतने में क्या मिलेगी क्रश्ट इसको हम हिंदी में डाइ Towdes left दूसरी जो लेयर होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं, इंगलिश में मैंटल, और इसे हिनिय हम बोलते हैं, भूपरवार, भूपरवार या फिर मैंटल, अब मैंटल की हम बात करें, तो मैंटल एक काइंड ओफ, semi-liquid form में होता है, अच्छा, इसका मतलब क किसके उपर रखा हुआ है, मैगमा के उपर, लावा के उपर, जलते हुए लावा के उपर, हमारे जो पूरा अर्थ का पूर्शन जो है उपर, यह रखा हुआ है, और यह जो लावा है, इसमें हमारी पूरी पृत्वी जो है ना तैर रही है, और इतनी धीरे तैर रही है, कि आपको पता भी निहीं चलता कियासा लगेगा आपको कि तो ध्यान से सुनूंग देखो हम पहले इतना जानो कि पृथष्वी जो एक तीन लेयर में वाजित हैं लेक्ट मतलब तीन आप बोन सकते हैं इसके अलग ऐला पार्ट में वाजित है फिल्याइं ऑपर ही लेयर को प कीसरे लेर की बात करें जो भिल्कूट प्रतवी के अंदर निजय को भूता जाता है फेर ऑफिर और के हम भूख रहा चाहिए कि वह यह यह जो चट्टाने हैं बनी कैसे तो समझो यहापर, देखो, हमारी पृत्वी की जो भारी जो परत है इसको हमने क्या बोल दिया, इसको हमने क्रश्ट बोल दिया यह आठ से चालिस क्लूमेटर, पैंटिस क्लूमेटर जो भी मानू आप अलग-अलग बुक में अलग-अलग दे रखा है, इस पर हम इंसान दरते हैं, इस पर बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें दिखाई देती हैं, पहाड भी इसी पर दिखाई देती हैं, बड़ी-बड़ी चट्टाने जो हैं, आपको इसी पर दिखाई देती है, लेकिन आपको सबक्षेश oui अब याद रखने हैं धोड़ा सा अब कि यह और है यह पूरी हमारी क्रश्ट्य है ज़्ये के बाद एक सबसेने एक दर्गा देखो थोड़ा से बताता हूँ किसे थोड़ा से रुक जो जोvine स्थ tu अब आपको समझ मान आ जाएका जो मैं बताना चाहता हूं हुआ है क्थ थोड़ा क्या है यह በ प्रित्वी ह्मारी सिर्ध प्रित्वी की जो सबसे ऊपर वाली जो लेयर है इसको मैंने क्या बोल दिया करश्ट बोल दिया हिन्दी में ऐसे भूपपड़ी बोलते हैं अब यह दूसरी जो लेयर है इसको मैंटल बोलते हैं क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं मैंटल सब्सक्राइब ल की थानिड़ करें यह ने जामें लिकुड़ी के हम बात करें तो यह हो जाएगा तो शहाद बहुत ही प्रॉफिक्ट उधारन रहेगा शहाद लेलो शहाद को और जाधा थोड़ा सा गाड़ा कर लो जैसे यहां फिर जैम आपने खाया होगा तो वो लेलो तो यह जो है बिसकिल कहा बारा हो तो खरस्ट यह हो जेकिए फ्राइंचर करता हूं यहां पर तो यह जो थोड़ा सा मैंने इसको पार्ट है यह क्या हो गया यह क्रेस्ट हो गया इसके बात के पार्ट है जेग्ला यह पार्द और यह मिंदल और मेंटल नहीं क्या बोलते हैं तो याद रखना यह थोड़ा सा जरूरी है यह थोड़ा सा जरूरी है कि crush और mental वाला जो portion होता है pen change करता हूँ मैं crush और mental के बीच का जो portion होता है इसको हम एक नाम देते हैं जिसम बोलते है ethnosphere लिख लो, इसको हम क्या बोलते है ethnos एक मेरे बेटा राइटिंग थोड़ा गंदा है तो इग्नूर करना ethnosphere अच्छा यह ethnosphere क्या होता है तो atmosphere के हम बात करें यह mental का ही हिस्सा होता है mental जो होता है उसका हिस्सा होता है तो mental की जो ऊपर वाली लेयर जो होती है जैसे मान के लोग यह mental है तो यह mental की जो ऊपरी वाली लेयर जो होती है इस पार्ट को मैं बोल देते है ethnosphere और आपको जान कर रहा है होगी जो ऊपर वाली जो लेयर है कितने किलुमेटर की होती है यह 100 km की होती है सोच के देखो यह जो ethnosphere है किसका पार्ट है किसका हिस्सा यह मैंटल का ही हिस्सा है यह कितने किलोमेटर का होता है या गैस करो यह सो किलोमेटर का होता है मतला सो किलोमेटर आप प्रित्वी के अंदर चले जाओ अब सोच के देखो क्रश्ट हमारी कितनी किलोमेटर की है सिर्फ 35 किलोमेटर की यहां पर कि दुणिया बझी होई अ उपर के Colorado ऑर ये जो पार्ठ है जो एक्टने समय है कितने पह ये है करीबन ये 100 किलोमेटर का अब यहां से इनसान बड़ी-बड़ी बिल्डिंग में और यह मिनरल यह सब यह तेरी देखते हो अच्छा अब ये जो 100 km है ना ये 100 km में जो एथनोस्पियर है जो की मैंटल का ही हिस्सा है इसमें क्या भरा हुआ है इसमें भरा हुआ है मैगमा मतलब लावा जब उपर आ जाता है प्रतिफिक उपर आ जाता है ना तो इसको लावा नाम दे देते हैं वैसे अंदर जब होता है इसको मैगमा बोलते हैं जैसे आपने देखा होगा जालम की फट गया तो जालम की फटता है तो अंदर से क्या निकलता है मैगमा लावा की फ़र्म में निकलता है मैगमा होता है अंदर और यही क्या होता है यही होता है हमारा सैमी लिक्ट फ़र्म में सम 200 डिग्री सेल्सियर और यह मैं सब्सक्राइब क्यों बता रहा हूं तक आपको डीप नॉलेज हो जाए थोड़ी सी अब यह क्या यह भारा हुआ है कि थानय प्र्फर हम तुमिल ख़लेगव साहत। अब यहां पर क्या बढ़ा हुआ है यह थोड़ा सा मैगमा बढ़ा हुआ है है ना मैगमा बढ़ा हुआ है और यह क्या है यह वाला जो पॉश्चन हमारा यह क्या है यह वाला जो पॉश्चन है यह क्या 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 है य सब्सक्राइब करते हैं लाल लावा हो जाएगा लाल और पीड़ा चलो वैसी तो देखता है तो यहां पर क्या हुआ है कि देखो अपने भेटा सुना होगा अरे अब अनोर्य केसी जो आपका कि कर देते हैं अपन्य यह लावा भरा है यह लावा भरा हुआ है कि यह लावा भरा हुआ है ठीक है अब होता क्या है बेटा कि हमारी जो पृत्वी है ना इसमें हमेशा प्रिच्वी आपको जैसे उपर दिखाई देती है यह बहुत सारी दरारों में वाजित है बहुत सारी दरारें इसमें और जो अंदर से जो यह एथनोस्पेर जहां पर हुआ है यह कभी-कभी यह ऊपर आ जैए गब दinku यह को यह कमी आजाएगा इसको मैंग में भार आजाए इसको चाहा नाम दे लिया वाल कैनों यह लावा इसको मैं यह लावा अंदर क्या हुता ह taps इसको मेगमा बोलते हैं अब जब लावा भार आता है तो में क्या बोलते हैं जौला मुखी विस्फोर्ट हुआ अब यह किसी को नहीं पता है भार कैसे आता है अभी इस पर चल नहीं है लेकिन प्रिश्वी के अंदर से चीजे निकल लिए ना जैसे मैंने बता है आप वॉमि सब्सका रूप ले लेता है तो यही जो यह आग्ने चटान का रूप ले लेता है समझ मा आ अक्टलब आपको समझ माह ना आया हूं कि आगनी चट्टाने बनती कैसे हैं तो यह अंदर धरति के अंदर चल लिएं चल लए है है और आगने चट्टानों से बाद में मिलके क्या बन जाती है बाद में इसे रूपांतरिक चट्टाने मन जाती है और इससे ही बाद में आप वो सकते हो यह जो सेडिमेंटरी रोग जो होती है यानिकि हमारी अफसारी चट्टाने होती है तो समझने का मतलब यह है कि सिर्फ लेकिन आपको यह पता होना चीए किया आगने चत्टाने कैसे बने कि हिश्कोइव इन तेनों नわか पटाने में आगने चताने अंदर से अब आपको एक चीज जो है समझ महेंगी थोड़ा सा दोड़ाताई हां से देख हो ही हां Oder बात कर लेते हैं थबसे पहले हम आगने चक्टानों के बारे हैं इसे आप जब पढ़ोगे आपके NCRT में ही दे रखा है देखो द्यांसर पढ़ो आगने तथा काहिंतरित चक्टानों में खनेज दरारों जोडों भरंशों और विद्रों में पाये जाते हैं अब यह क्या होत है इसको थोड़ा समझ लेते हैं आझ've और यह पहले से बन चुका है यह यहां पर यह चटाने जोया पहले से बनилась है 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 ना अब और आरघ नीचे क्या भरा हुआ हुआ है नीचे देखो यह नीचे क्या भरा हुआ है नीचे लावा भरा हुआ है अब नीचे से लीक हो रही है अब यहां पर क्या हुआ अब मान की चलो होता है कि जब यह उपर आ यह सेम ही होता है, यह दरारों के बारे में बात हो रही है तो यहाँ पर कहने का मतलब क्या है, कि जो आगने चट्टाने, यहाँ पर काइंत्रिक चट्टाने जो होती है क्या अब निकला तो इस दरारे दरारों में भर जाएगा इन दरारों में भर जाएगा तो यही बात में क्या बन जाते हैं जब बहुत समय हो जाता है फिर वही चीज़ होगी चीज़ होगी? कि रसायनिक गत्विदी होगी, physical activity होगी, है ना? तो यहां पर मैंने पता है थे ना आपको? यह देखो, बहुत टिक और रसायनिक, बहुत टिक और रसायनिक गत्विदी होगी, और तब जाकर क्या बन जाएगा? कोई न कोई खनिच बन जाएगा. वो निर्बर करता है कि कौन सी रसानिक गत्विदी हो रही है कौन सी आप हो सकते हो बहुत ही गत्विदियां हो रही है लेकिन बता रहा हूं आपको जहां पर यह लिखा हुआ है ना क्या लिखा हुआ है ने को जोडो ब्रशों वा विद्रों में मिलते हैं तो यह सब क्या है यह दरारे हो जाती है, इनका मतलब देखो अलग अलग है, थोड़ा अलग अलग होता है, जैसे हम बात करें, जैसे हम बात कर लेते हैं, इसकी यह, हाँ, जोड़ों के हम बात करें, जोड़ों के हम क्या बोलते हैं, यह क्रेक्स बोल देते हैं, क्या बोल देते हैं, क्रेक्स ब लेकिन आपको डिफेरेंस जानना जरूर ही नहीं कि इनका मतलब यह होता गया है इन शोड़ों जका मतलब होता है च्छोटे जमाओं शिराओं की रूप में और ब्रत की रूप में पाये जाती अब यहाँ मतलब जो नसे उतिया, नसों में भृए जाता है वेंज और यहांपर दो चीज़ों की बात हो रही है wind की बात हो रही है।या ना यहांपर पॉपर आघया था यहांपर यह अंगी यह जो बड़े बड़े जमाओ जो होते हैं, बड़े बड़े जो जमाओ है, उसको हम परत बोल देते हैं, और जो छोड़े जमाओ होते हैं, मतलब यह चोड़े जमाओ जो है, इनमें क्या बर जाते हैं, इनमें मैगमा बर जाता है, लाव बर जाता है, इसको हम क्या बोल देत तो भाई जो बड़े बड़े जमाव होते हैं उसको हमने क्या बोल दिया उसको हमने जमाव परत बोल दिया और जो छोड़े छोड़े जमाव हो जाते हैं बिल्कुल छोड़े उसको हमने क्या बोल दिया उसको हमने शिरा बोल दिया शिरा हूं इसे इंग्लिशन वेंस बोलते मिलेंगे मतलब बीच में जो दरारे होंगी उन्हला बहुँ बढ़ा होगी में चल उनका निर्मार्ट जू कैंद अधिक तर उस समय होता है जब यह तरल अत्वाग यासी अवस्ता में घुरे भूर प्रिष्ट की और आ जाते है, कि जो दरारे Kate निदर जो डरारे हो जाते हैं, इनके अदर शो डरारे हो जाते हैं, लग्तरिकर तर्ब मतलब लंवताते हैं अजस्ता हो गया, तामबा हो गया, जिंग हो गया, सीशा हो गया यह सब किसमा पाजाते हो इस अब किसमा पाजाते हो यह आप बोलते हो ओ इस बहुत इस ऑचय बात है अच्छा अब तेगो हाँ these kyan Appeke gas ह Spring मेतामोफिक रॉप की बात हो रही है है ना तो जैसे आप दहों कब 591 अब सकते हो यह इंक्मिस रोंगा यह वाला और यह वाला आपको स्चयर हो गया तो यह message right है निसे घज़ों साथी खरें कि अमबगरें एक किस्से मिलके बनी होती है तो यह रूपांतरिक और आगनी चट्टानों से मिलकर बनी होती है अवसाधी चट्टाने इतना डिटेल में जाने की ज़रूत नहीं है ठीक है चलिए अब बात कर लेते कि इसकी अवसाधी चट्टानों के अंदर भी खनिच पाये जाता है ठीक है ना चलिए इसका अंदर जो भाग होता है और उसमें कैसे पाई जाते हैं चैतुर्ट रूप में होरिजौंटल यानि कि देख सकते हो थोड़ा सा देखो समझ मा आज आजाएगा आपको कि ये देखो हां ध्यान से देखना को ये देखो ये देखो परत बनी होई है ये परत बनी होई है ये देखो तो रॉक बैड जो होता है बिल्कुल मतलब रॉक बैड का मतलब क्या होता है लेटने वाले बैड की बात नहीं हो दी बैड का मतलब बिल्कुल जो परत होती है मतलब पूरी चटान की परत है निचली पर तो देखो यहां पर जिपसं हो गया पुटास हो गया नमक जो हो गया है ना सोडियम वगयरा जो हो गया यह सब जो है इसमें पाए जाता है और इन्हें बनने में लंबा समय लगता है बहुत लंबा समय लगता है बस इन्हें यह पाए कैसे जाते हैं किस फॉर्म में पाए जा से यह पूरी चट्टान है और यह नीचे वाली जो लेयर्स होती है इसमें जो है यह पाए जाते हैं लेयर्स है ना तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा और अगर हम आगने की हम बात करें या फिर कायंत्रिक चट्टानों की बात करें रूपांत्रिक की हम बात करें तो य यह किस फॉर्म में पाई जाते हैं तो यह शिराओं में और पड़तों में पाई जाते हैं चोटी शिराओं होंगी बड़ी शिराओं होंगी तो उनमें पाई जाते हैं है ना कहा मिलते हैं यह तो जोड़ों ब्रशों वाइब इतना क्लियर हो गया मतलब ज्यादा कठी नहीं है मैंने बस थोड़ा डिटेल में बता दिया आपको समझ मां आगिया ना यह जो चीज आई होब आपको क्लियर हो गई होगी ठीक है तो आप देख रहे हो यह पूरा चि है ना निकास जानि कि जहां से लाव भार नकल अभी अब यहां पर वैडेखर आप देख़ेंगा यह क्या है कि छोटी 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 च्छोटी। और बड़ी-बड़ी भी होती है जिनकों लोड्स बोलते हैं बड़ी-बड़ी होती है बड़े जो शिरा होते होने क्या बोल देते हैं लोड्स बोल देते हैं और छोटी-छोटी होते होने हम शिराएं बोल देते हैं वेंस ठीक है तो आई होप आपको इतना क्लियर हो गया बहुत हुआर्ड की रूप में चछानीर मिलते हैं इसतरी मिलते हैं अब सुनों यहां पर आप देख हरहए jamal बड़ा धर्थी के इंदर दर जो है खने और गपर दर करा इबता है टेबा रहे होते हैं तो मैं आप अब जश्ट क्या बता आ जाते हैं जब राज जाते हैं तो यहां पर याद कर जलोड शमाव क्या होता है जब उपर से नदियां वगधर आती है तो अपने साफों साथ इस बहुत कि आती है ए erfahren सब आती है बहुत सब्सक्रांट की खरा डीहर्त हैं था और यह कर रहता है हन। आपने देखा होगा जो पूरी तरह में आपनी साथ लेकि आते हैं वो नदियों में सोने वगरा देखते हैं वह चैनल पर देखा होगा तो यeg कहा से आता है तो पर से जब लॉक्त बेख भीनेपद़ का था पालिकन की अधर से खनीज उपर आ जाता है, जब उपर आ जाता है, उपर आके सूख जाता है, उपर आके सॉलिड बन जाता है, और फिर क्या होता है, फिर यहाँ पर जलोड जमाओ शुरू हो जाता है, जलोड जमाओ का मतलब क्या होता है, जो चीज़े भैके आई हैं उपर, तो एक तरफ एक जमाह करें जलोड जम्हाह जांडे आप गटढक DENNIS का about ठरें इंको क्या बोल देते हैं जैसे बात करें धृरातलिच च्टानों नंचा अषप जो होते हैं उनका अब घंड घंड होताम das इस इंग्लिश में बोलते यह वेध्रिंग। जैसे होता हिस्तिति जो एक यह और यह जाए ना तो इसकी आपके पूरा थे लुकित रही होगी कि पूरी सम्वीप नहीं अंदर लिए को сп おलकिर मेरें को रहार से चली जाए समझ मार किया है तो वैसे क्या होते है यहाँ पर जो धृत्स रहाते है इनके पानी गर रहा है बाड है पता नों क्या क्या चीज हो रही है तो इससे क्या होता है जो धर ज्यादा सिंपल है समझ भागा चलिए तो आई होब आपको इतना जो है किलियर हो गया होगा अच्छा आपके बुक में एक चीज़ और दे रखिए एक चीज़ दे रखिए आप देखोगे तो उसमें दे रखा है रैट होल माइनिंग क्या होती है अब सोच के देखो रैट हो सब्सक्राइग अनंदर चले जाते हैं तो मेघाले में बड़ा प्रैक्टिस किया घ्र्टavor में क्या होता है हम पूरा ये होते हम एक चुह जैसा बिल में चुह का बिल बना देते हैं और हम क्या करेंगे नीचे जाएंगे और जहां पर खाने जोगा उसको उपर से निकालके ले आएंगे तो उसको क्या बोलते हैं यह मेगाले में जो आदिवासी वगरा जो लोग है यह बड़ी ही जाला प्रक्टिस है यह सब कहां जा रही है वह महासागर में जाकर आपको यह पता होना जा है इनके अंदर भी क्या जमीन है आपको कोई समध्र ना फैकेगा तो कही नहीं तो तो तक वह सकता जब तक वह सक्षम नहीं है तब अठिक रूप से वह सख्षम नहीं है तब तक हम उसे खनी चे नहीं बोल सकते इसका मतलब क्या हुआ बाई मान के चलो आपको पता चला कि आपके जमीन के अंदर आपके जहां रह रहे हो आपके खेट तो है उसके अंदर जो है सोना है पता चलिए कैसे भी मशीन साथ आपने पता लगा लिया लेकिन आपको यह नहीं पता कि इतना सोना है तो आपने उसमें लगा दिये 15 करोड और सारे खनिज जो हैं, बहुत सारे ऐसे खनिज हैं, जो हैं, लेकिन वह हम निकाल नहीं सकते, क्योंकि वह क्या नहीं है, बाई, और आपने सुना हुआ, और, आयस्क जिसे हम बोलते हैं, आयस्क का मतलब क्या होता है, तो देखो, मान की चलो, यह सारी जो चीज़ां यात रखना है, यह सारी चीज़ा आपके भुग में दे रखने हैं, मान की चलो, यह आपको इतनी बड़ी चट्टान मिली हैं, अब जब इतनी बड़ी चट्टान मिली कि इसमें पता चला के क्या वाई न्दर लौह यस काम एक ऐसी चक्टान जिसमें लोहे की मात्रा तो जादा है लेकिन इंपॉर्टियस कम है आप जो गंदगी जो है वो कम है मान के चलो एक पूरी बहुत बड़ी तो इसको हम क्या बोलेंगे है और इसक मैंसे हम खीचते हैं निकालते हैं उस यह गंदगी भी है लेकिन आ याद रखना कि यह जो होता है हम किस सटम में यूश करते कि वह वह उस संसादन वह सकते हैं जब उसमें प्रिचुर मातरा में खने वह तो इस पूरी चट्टान में कया है यह है ना अब उसमें एसा नहीं है कि मानिक चलो सिर्फ पांच परसंट लूआ होता और पिचानर परसंट क्या होता तो ऐसी किया ऐसा आपूरी जटान जिसमें क्या करते हैं जिसमें प्रचव निकालते हैं प्रचव उपलब तो आपको आयूप नहीं जो बहुत अच्छे जवे किलिए हो गई होगी तो यह आपको समझ्य मां आगए हां पाई चाता है और parked करती है ऊड़ा है फ्टता है निकलता है वम्हें फटके और रहता है अग्ले चट्ताने बन कब दोटे हैं कि अग्या हिंडी इंग्लिश में बहुत क्षैक मोलते हैं इन इन में वह रहां कि यहां पर में खनीश देखने होगे जो चोटी छोटी चोडी उनुक्त अब भर जो एध भर वी जमांव जो होती है तो ये सारी चीजह आपको पता हो गई किसम जमाउ होता है तो सब का मतलब एक ही जाना इतना जानो तो यह हमने बात कर ली कि पिरम नहीं जाना बैए जलोड़ जमाउ को कि कभीख अभी नीचे से जब खनीज उपर निकल आते हैं तो यह बहा के था था मनें बात कर लिए थाइन Kayla का घठन जो ओ बहुझता है और हम महा सागरों में भी जू है हम तेगा मिल जाते हैं सौट मिल जाता कई शारी चीज़े मिल जाती है लेकिन यहाँ पर जो मिलते हो जातर खनिज वो किसी काम के नहीं होते तेगे चली आई हो इंप इतना आपको क्लियर हो गया होगा अब बहुत important है कि खन MICHAEL के प्रकार कितने होते हैं कितने mere प्रकार के जो है क्निच होते हैं इनके बात कर लेते हैं थोड़ा सा तो खनिच जो होते हैं अपर थीन प्रकार बताएगे एक तो धात्विक और दूसरा अधात्विक और तीसरा उर्जा के बारे में यह अलगी टॉपिक है इसके बारे में हम अलग पड़ेंगे इसी लेक्ट्विक और अधात्विक तो नाम से ही किलिए हो रहा है आधात्विक का मतलब क्या है और będzie मतलब जिसमें धात्विक नहीं है तो धात्विक को भी हमनेती है एक टो है अग्रlä उक पिन्लिक नेंग बात करें लोर Vijay向 Jenig तो यह है अलोधा और तीसरा आता है बहुत ज्यादा कीमति है बहुत ज्यादा कीमति क्या है आपके घर में वह सारी चीजें मिल जाती है वह इस्ट्रूएंट जादा ही अमीर होंगे उनके यह मिलते नहीं आसानी से और महेंगे बहुत जादा है तो जैसे की सोना चांदी प्लेटनम भी बहुत में अच्छा हम बात कर लेता है अधात्विक खनिश के बारे में अधात्विक खनिश यह क्या होते हैं अधात्विक खनिश तो अभर्ण पुटाश्फर ग्रेनाइट बाइक में पेटरॉल लए लवालो घाड़े में डीजल लवालो तब भी तो चलेगी बिना डीजल पेट्रॉल के कैसे चल सकते हैं कोई वी गाड़ी तो यह क्या हो जाए अपको यह जब हो जाए आगे अब बात कर लेते हैं किसकी भाई? लोगाणिश के बारे में तो हम करने का जारे हैं बैसिकली तो अफार्टे वित array के तीन प्रिकार देखे हैं और इनको हमने classify किया है अलग-अलग भागो में वाज़ित कर दिया है तो इनको हम एक एक करके समझने वाले हैं है न वह लेते हैंりました है ना तो नहीं कम एक नहीं लाव दातु को मझे जाने तो पmosmwing didacu को अच्छे से जानेंगे जोने की बाता है तो इनको नहीं पढ़ांगे बना लौ दातु और अलौ इनको जो हम अच्छे से समझने वाले हैं, कहां का पाय जातने हैं, कौन-कौन से खनिज इसमें, अच्छे से बात कर लेंगे, उसके बाद हम अध्धात्यों खनिज को भी अच्छे से पढ़ेंगे, ठीके ना, चले तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, लो खनिज के बारे में, आपने लोह आइस को सुना होगा, आइस का मतलब क्या होता है, क्या होता है आइस का मतलब भाई, जल्ली से आप मन में सोचो, कि मैंने बताया था आपको, यह एक ऐसी चट्टान इसमें खनिज बहुत अधिक मातरा में है, जिसको हम निकाल सकते हैं, जिस चट्टान से, जिस शेल से हम का निकाल लें, खनिज निकाल लें, खनिज निकाल लें, शेल में खनिज की मातरा बहुत जादा है, उसमें कुछ इंप्यूरिटीज भी होंगी, कुछ ऐसी चीज़ बेकार है, जातर क्या होगा खनिज होगा, क्हरिज की मात्रा जादा मिल रही हो गिया अर्थिक रूपसे वह खरिज क्या है भाई वो बिलकुल फाइदेमंद रहा अर्थिक थो तो उसको हमने क्या बोल दिया? तो हम बात करें लोह आथक होता है जिसमें क्या होता? लोहा भी होता है और कुछ impurities होती है, कुछ बेकार चीजे भी होती है, उसे हम लोहा निकाल लेते हैं, है ना, तो इसका मतलब तो पता चली क्या होगा, अचा, अगर हम बात करें, quality के हिसाब से, उसकी गड़वत्ता के हिसाब से हम बात करें, तो हमने दो भागों में वाजित कर दिया है, लोह तो यहाँ पर याद रखना है, मेंगनिटाइड की हम बात करें, तो मेंगनिटाइड का जो लोहा मिलता है, उसमें लगवग करीबन 70% प्रतिशत लोहा मिलता है, और इसको सबसे बढ़िया, उन्दा quality का अच्छी गडवत्ता वाला जो है, क्या बोला जाता है, लोह खनीच बोला जाता है, क्योंकि जो इसका ऐसक मिलता है, उसमें लगवग 70% लोहा होता है, बड़िया मातरा में होता है, अच्छी quality का होता है, ठीक है, चलिए, अगर हम बात करें किसकी भाई, अगर हम बात करें हमाटाइट की, तो हमाटाइट जो होता है, वो जो बेसिकली जादर जो द्योगों में इसी परिकार का जो है लोहा इस्तमाल किया जाता है, और इसमें जो है 50-70% क्या होता है, लोहा होता है, जो इसका मिलता है, उसमें 50-60% क्या मिलेगा, आपको लोहा मिलेगा, ये भी ठीक quality का होता है, सबसे ज़्यादा भारत में क्या इस्तमाल किया जाता ह पर चलिया आगे बढ़ते हैं अब भारत में लोए से कहां कहां पाया जाता है तो सुनो यहां पर इहां पर मैं सिर्फ नाम बताओंगा बाकी डिटेल में इसका एक लेक्चर और लगेगा map वाला वो मैं live class में लूँगा ठीक है? live class में हम detail में जानेंगे कि कहां कहां कौन कौन से ask पाय जाते हैं वो आपके exam perspective से बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाते हैं इसमें बस मैं आपको नाम बताने वाला हूँ तो दो को यहां पर हम बात करें उडिसा जर्कन जो बयल्ट है हमारे भारत के पूरवी जो राज है वह पर पड़ते है बेस कि फिर्सा जिर्ठर ब्लशा बल्शाओं बात करें दुर्ग बस्तर चंद्पन बल्शाओं बात करें दुर्ग बस्तर कहां पर रहे तो यह समझ माया कही खनिज बिलकुल भी नहीं हैं कहीं बहुत परियाप्त महात्रा में हैं जैसे हम बात करें हमारा जो उत्तर भारत है जैसे यूपी यूपी की बात कर ले हम बिहार की बात कर ले हम, क्योंकि बिहार और जहारखन पहले एक थे, जितने भी खनिज हैं, वो सब जहारखन में आ चुके हैं, तो बिहार की भी अगर हम बात कर लें, हरयाना की बात कर लें, तो यहाँ पर आपको कोई भी खनिज जादा नहीं मिलेंगे, तो खनिजों की अग मिलेंगे आपको कहीं बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे कई थोड़े बहुत मिलेंगे आपको तो ऐसे करके जो हमारे खनीजों का यहां पर भारत में वित्रण हो रखता है तो उसी हम बात करें तो देखो दुर्ग बस्तर चंपल बैट इसको याद रखना है आ जाता है एक्जाम करना टично में है कांपर है करना ट क मैं है तो याद रखना है तो आइखो आपको इतनी जो चीजे कलियर हो गई हो गूगी आगे बढ़ते अप बात कर लिए मैगनीज के बारे मैगनीज कि एक तरहोी जो किया था मैंने बताए था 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 फोड़ाए लो धातु जैसमें लो धातु होती है उसको हमये पूल दिया लो गांव लो अस्क बोल दिया, तो मैगनीज भी एक महत्रमून , और अब ओ ऊक्त को यह यह लो दातू हो जाती है, तो हम इसकी बात करें अगर तो मैगनीज के हम बात करें procent नूरातीं एकत्सों किमानमा जो paint होता है उसमें जो है इसका इस्तमाल किया जाता है अचा ठीक है इसके हम बात करें तो जैसे आपको एक टन श्टील बनाने के लिए करीवन कितना मैंगनीज चाहिए एक टन श्टील बनाने के लिए आपको लगवग जो है 10 glow मैंगनीज की जरुवत पड़ती है छोमीज और लोउ ये दोने जरूरी थे तिसमें अगर हम बात करें किसकी और ध्कुक पॉक्ष्क प्रक्र मीवग पात करें तो ये भी दयातू यह सोने की हम बात करें, हम चांदी की बात करें, हम प्लैक्टिनम की बात करें, तो यह क्या है? भाई यह भी आप हो सकते हो, धात्विक खनिज ही है, लेकिन यह बहुत ज़ादा अमूल होते हैं, यह बहुत महंगे आते हैं, तो इसको इसमें नहीं डाल सकते हैं, यह अलो खन तेन बॉकसट वगर आ जाती है इसमें तामबा जरूरी हो जाता है है ना बॉकसट जरूरी हो जाती है इसमें बेसिकल क्या होता है इसमें लोहा नहीं होता लोहा की जो मात्र होती है तो बहुत कम होगी या फिर बिलकुल भी नहीं होगी और तीसर क्या है बहु मुल खनीच, यह बहुत महंगे होते हैं, ठीक है लेकिन हाँ यह आप बोल सकते हैं एक तरह का अलोह ही है, मतलब इसमें लोहा कुछ नहीं होता है, यह क्या है धातू के बने हुए है, लेकिन इसमें लोहा बिलकुल भी नहीं है, तो अब बात कर लेते ह तरहो बिजली के तार्फ बनाने में अस्तमाल होता है, जो विद्ध इसधुष चीजे होती हैं, यह रसाइन उध्योग होता है, चेंकल से सम्बंद parlus अच्छ से नाधियूग बेगए, जो पर और मतल पर मिलों और ताम ब्रदेश में होते है, यह यह आपर आपको देखने Central Asia में थोड़को जो रहिस्तानी लागे वहां पर आपको यह देखने को मिल जाएगा तो यहां पर तामबा जो है बिसकली रहातार रहिस्तानी लागों पाई जाता है जहां सूका होता है गुजरात की कुछ सुमें आपको मिल जाएगे थोड़े से इसके तो मद्यपर्देश और आइस्तान में है इसके जैसे मद्यपर्देश की हम आतके ने बाला घाट ठीक है ना चलिए आगे बाद कर लेते हैं अलूमिनियम की तो तो अलुमिनियम के एस को हम क्या बोलते हैं वॉक्साइट बोलते हैं ठीक है अच्छा ये इसमें इस्तमाल होता है जहाते है जो प्लेंस बगएरा बनते है जहाज बगएरा जो बनते है इसमें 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 होता है क्यों होता है क्योंकि यह हल्का बहुत होता है है ना जैसे कुछी आप उड़ा रहे हो जहाँ जो अइरोप्लेन होगा उड़ेगा तो आप उसमें लोहा लगाऊगे तो बजनी जादा हो जाएगा कैसो उड़ पाएगा हो लेकिन हम बात करें है अलूमिनियम की यह हलका होता है और लोहे जैसा मजबूत होता है तो इस वैस आपको देखनी लागे है पाएगा है अब कनटप कर लेते हैं त्हारक्रण ओडी सा यहां ऑफ़ आपे महाराष्ट में यह आप को देखने को मिल जाएए आगे आगे बात कर लेते हैं उस पतल पतल fuzzy Keep clayटे ओती है पतली फमी तोपारी ऊपर हाधी ओपर ये प्लेय कि किस रंग में हिने ओता है तो काला हरा नाल पीला ऐसा रंज मलें उते हैं अशही है ये जोसने बिजली इसमीर्स पतली आक करोणक्ट கुछरिकों की है कहां मिलेंगे तो अब रख करें चोटा नागपुर पठार उत्तरी किनारे पर आपको मिल जाएंगे आगे बढ़ते हैं जाहरकंड साइड थोड़ा हो तो अड़ी साइड भी आपको यह देखने को मिल जाएंगे आगे बात कर लेते हैं खनीजों का संरक्षन है ना थे करें हम खनीज के बिना क्या हो सकता है बता हो अब इक इक चीज जो आप इस पूरे श्टूडियों मेरे हाथ में जो भी चीज देख रहे हो तो यह रोमोट यह पैन यह पीछे स्क्रीन यह लगी हूई और आपकी घर में भी तमाम जो चीज है पंखा टीवी कूलर एसी सब किस्से बने हुए हैं तो अगर ये नहीं रहे तो हम पनी जिंदगी को सूच भी नहीं सकते हैं इमेजन भी नहीं कर सकते हैं अपनी जिंदगी को ठीक है ना तो यहाँ पर वही बात बोली गई एक गैर न सब क्या बनें बढ़ी बनके तयार हुए हैं और ये घर खतम हो गए तो यह पुनर सापद करने में लाखों करोरोगं वर्ष लग जाते हुए ना तो इसको हमस्दार के साहत में जूफ करना है खनिजो के निरिंतर से खनिजो की कम्युपी होती है, निशकर्षन मतलब बहुत ज़ादा उनको एक्स्प्लोइट कर रहे हूं, उनका पीडंत कर रहे हैं, उससे क्या होता है, खनिजो कम्यी होती है, इसलिए आफशे कदम उठाना महत्पूर्ण है, ताकि जो है खनिस अंसादनों का नियोजित और टिकाउत अई किसे इस्तमाल किया जा सके ताकि हर चीज की लिमिट होनी चाहिए ऐसा नहीं कि हम बेफाल्तु में दोहन करते जा रहे हैं उनका बिना मतलम में और एक दिन ऐसा आएगा कि बिल्कुल सब कुछ हतम हो जाएगा तो एक बहुती कोई बड़े समझदार इंसान ने बात बोली है कि इंसान का जीवन जो है जोपड़ी से शुरू हो आता हो जोपड़ी भी खतम होगा और सच में आज से देख लेना अजारों साल बात जब में खह्नीजों की बात कर लिया हर चीज की लिए और चांडों कखत малень awhile की बात कर लिया ऑं कंख ज्यांग्यक्यू अम इसे पहान होते हैं जैसे हम बात करें ट्रक की बात करें बस की कार alguna की किस से चलते हैं भाई तो ये सब उर्जा से ही चलते हैं और वो जो उर्जा होती है वो कई परकार की होती है है ना तो उसके बारे में हम बात करेंगे तो उर्जा जो है हमने दो तरीके की पहले हमने हमारे यहां पर हजारों सालों से परंपरा चली आ रही है किसी फलानी जगा पर आप जाओगे तो वहां पर जैसे होता है ना तक्की वाले होते हैं समोसे वाले होते हैं तो उनसे पूछो कि कब से काम कर रहे हैं अरे यह हमारे पीडी दर पीडी परंपरा चली आ रही है करने क काम करने की तो परंपरागत जो उर्जा की सुरोत होते हैं उनको हम जानते हैं बहुत पहले से इस्तमाल कर रहे हैं और उनको अच्छे से इस्तमाल करना जानते हैं ऐसे हम सुरोतों के क्या बोल देते हैं परंपरागत सुरोत बोल देते हैं कन्वेंशनल नर्जी बोल देते है जैसे जलावन, जलावन क्या होता अबीया, अडा हेल लकडिया जलाते हो तो लकडिया ह momentos, हजारों, लखों सालों से इंसना जला रहा हो है, हम बात करें अपले, अपले। ककी जगांब सब्सक्राइब करें के कई जगांपेन उपले डिक पेटल प्रमपरागत buildट प्यक्समिन यह मैंग कहते है थाइब तो इसमें बहुत सारी जयूमीन के अदर मिलता है आज से हजारों लाकु साल पहले जो वनस्पती होंगे, वनस्पती पेड़ वगरा जो होंगे, दब गए होंगे जमीन के अंदर, उनसे ही क्या बन गया, कोईला बन गया, जीवाश्म से क्या बन गया, पेट्रॉल बन गया, गैस बन गया, लेकिन ये क्या से बनते हैं, ये तो सौर उर्जा, पवन उर्जा, है ना, ज्वारी उर्जा, बायो गैस, परमाडू उर्जा, ये सब क्या है भाई, ये सब जो है आप बोल सकते हो, गैर परमपरागत उर्जा है, और इन दोनों को हम डेटेल में पढ़ने वाले हैं, तो देखो सबसे बात कर ले तो कोईले की बा कोई भी कोला है कितना पुराना है, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, गुडवत्ता की आधार पर, क्यालिटी की आधार पर हमने कोले को टीन स्तो में बाता है, जैसे हमने लो दातु को लिए अत्alt, लेखो है यहां पर, लिग्नाइट हो गया, बूसरा हो गया बितुमिन में आपको मिल जाएगा, नवेली में, तमिलनाणू में जगा है नवेली, वहां पर मिल जाएगा, बुडू चैरी में, केरिला में आपको यह देखने को मिल जाएगा, और यह कैसा कोईला होता है, तो याद रखना यह तर्शरी कोईला होता है, तर्शरी कोईला क्या है, मैं इसमें बात करें तेसरे वाले की, यह सबसे अच्छी कॉलिटी का कोईला होता है, सबसे अच्छी क्वालिटी का कोईला होता है, अब बात करें लिगनायट की, Lignet हो यसा कुछ दिखता है, हलका सा brown होता है हम बात करें bituminus की तो bituminus कुछ ऐसा दिखता है और हम बात करें anthracite की बिल्कुल काला होता है which black होता है है न? देखो, कितना साहला, बहुत ज़ादा काला है और यह सबसे अच्छी कॉलिटी का कोईला होता है आपको इतनी जो चीज हैं, वह clear होगी होगी, अब बात कर लेते किस के आधार पर, अब बात कर लेते समय के आधार पर, मनला कोई भी कोईला कितना पुराना है, जितना पुराना होगा अतना अच्छा होगा, old is gold, है ना, तो देखो, अगर हम बात करें, समय के हिसाब से, तो ह आज से 20 करोड साल पहले, है ना, बहुत साथ, 200-300 मिलियन मान लो, इतने साल पहले यह बनना शुरू हुआ होगा, और तरसरी निर्पेक्शिक के अब बात करें, यह जो है नया है, यह भी बना है, 20 मिलियन साल पहले, है ना, यह 20 भी बहुत जादा बता दिया मैंने, हाँ, 20 मान, बोल सकते हो, इतने साल पहले बनना शुरू है, मतलब आप बोल सकते हो, गोडवाना कोईला जो है, बहुत पराना कोईला है, और तरसरी कोईला जो है, नया कोईला है, अब नया अतना नहीं है, कि साल दो साल पहले बना, यह भी बहुत साल पहले बना, आप बोल सकते हो आज से पांसो, आप बोल सकते हो, हाँ, बीस से, बीस मिलियन तो मान सकते हो, बीस से पांच मिलियन मान सकते हो, पांच मिलियन साल मान सकते हो, आज से आज से आप बोल सकते हो, करीवन पचास से साथ लाक साल पुराने यह कोईला है, और यह बहुत पुराने कोईला माना जाता तो पहले से क्या बोलते, भाले प्हें जुड़ा हुआ था पूरा, फिर यह अला हो गया, दो भागों में उल्हूटगया था एक लाऊरेशिय और दूसरा गौडवाना, तो दकशन वाला बागड़ जो था, ऐसको क्या मोला गया? उसको गौडवाना बोला गया और ये बहुत पुराना है तो हमारे भारत का जो नीचे वाला हिस्सा है ये इदर ये बहुत पुराना है और ये कही ना कही गौडवाना का हिस्सा है तो गौडवाना सिंपल से मतलब है बहुत पुनाना और तर्सरी बाद में मनाएं तो यह बहुत नया कोईल है सिंपल सी बात है तो यह आपको का मिल जाएगा देगों नीचे अगर आप नीचे होगे जरिया देगा किल्यर हो गया है अब आपको लेते हैं अब goodbye वाण पैट्रोल ओता हे दिजल नहीं होता है에 लुब्रीकेंट्स व्गवरा होते हैं तो पैट्रोल मसं क्यों होता है अब तकच्ण तेल से राख प्रोडक्ट बनाये जाते हैं पेटोल बनेगा, उससे डीजल बनेगा, लुब्रिकेंट्स वगरा जो होते हैं, मिट्टी का तेल वगरा जो होते हैं, यह सब इसी से बनाए जाते हैं, ठीक है ना, तो इसमें confuse मत होना, तो इससे हम और भी चीज बनाते हैं, प्लास्टिक भी मनाते हैं, तो टेक्सचाइल, ह कम्पनी और भी इस्तामाल करते हैं, तो इसको काई मैंनो में, पेटोल का, इस्तमाल किया जाता है, अपज hopefully कहां कहां पाय जाता है, तूरसरी चक्टानें है co2 बहले पत्थर बहले को में सधन परते ज़ोते हैं, तो इसको में हवा पास हो सकता है, इसमें कोई भी भी अः तरद प्रदार्द पास हो जाएगा उसको क्या बोल देंगे उसकोन सधन पर गोल देंगे अब पूरस और अन्पोर्स बोलते हैं इसे हैं यह कहा पाए जाता है बेसकलि Muh butter li पूरिच आ पत्थर नहीं एक पूरी चटटान है तो इसमें कुछ लेर्स होती है अब ये घृती है पूरस लेर है न वहला मतलब जहां से चीजें हवा बगध्र पास हो सकती है है लिकट हो सकता है और एक होती है असरद मतलब नौन पोरस एक होती है बया सरण और दूसरी असरण क्या बोलते हैं अना नों पूर पर इसमें हवा वगेरा इसके बीच proclaim जै पाए जाते हैं आप 30 अब यहाँ पर क्या होगा भाई आज स हिजारोरग कौन पर पहले यहां पर यह ना इनके जीवाश मढेर tac को गीन तर ही और नीचे पर ऑदुम जो है यहां पर यह जो सधन परते जो होती है इनमें दरारे जो होती है इनमें आपको पेटॉल देखने को मिल जाएगी अच्छा अगर हम बात करें पेटॉल की कहां कहां पाई जाती है तो देखो अगर हम बात करें आजादी से पहले सबसे पुराना जो पेटॉल का आप बो तो यहां पर 13% आता है करीबन फिर उसके बाद मुंबई हाई करके महाराष्ट में तो यहां पर आपको 63% परसंट जो है पेट्रॉल सब्सक्राइब मुंबई हाई बाद में डिस्कवर की गई है है ना ONGC बनाए गई थी ONGC को यही काम दिया गया था 1956 में बेसिकली कि जाओ और जा जाके पूरे भारत में चक्कर लगाओ क्योंकि पैट्रॉल की जुरूत पढ़ती है है ना हम पाई किससे लेते हैं पैट्रॉल हम तो यह सैंटल एशिया से लेते हैं यह जो साउधी सबसे पराना कौन सा है अब आपको थोड़ा एक हमवर्ट दे रहा हूं है असम में जो रिजर्व है हमारे पैट्रॉल का तो उसको कहां पर आए है ना नाम क्या दिया गया उसको आपको कॉमेंट सेक्शन हो बताना है फिर 18% गुजरास से भी आता है और यहां पर आपको ग पैट्रॉलियम जहां मिलती है वही पाइल आते हैं कैसे तो सुनो यहां पर अब होता क्या यह होता यह है कि जमीन के अंदर गर्मी होती है है ना जमीन के अंदर क्या गर्मी है नीचे क्या भरा हुआ है नीचे मैगमा भरा हुआ है होता क्या है यह जो पैट्रॉल होती है न यहां petrol के भंदार होती है, वही पे आपको प्राकृतिक गयस देखने को मिल जाएगी, बताया है मैंने कैसे, प्रैशर जादा लगता है नीचे से, घर्मी जादा होती है, तो वो गरम होके, क्या बन जाती हो, petrol जो होती हो, petroleum जो होता है, कच्चा तेल जो होता है, वो वही क्या बना लेता है, वह प्राकर्तिक गास के फरम में जमा होता है तो कई परी ही ऐसा हुआ है, हम पेटोलियूम ढूंड रहे हैं, उसकी जगा में कही प्रकर्तिक गास मिल गई ठीक है? चलिए तो देखो प्रकृतिक गया जो एक महत्मून स्वक्ष उर्चा साधने इससे प्रयावरन के अनुकूल भी बना जाता है तो भी आपने देखा हुआ CNG चल लिए आजकल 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 देखो जैसे ट्रक वगएरा CNG के आगए है सब को CNG के आगया है बिजली में इस्तमाल किया जाता है और वक उत्यों में इस्तमाल किया जाता है खाना बनाने के लिए इस्तमाल किया जाता है तो यह यहां पर हाँ इसके रिजर्स काम मिलते हैं तो कुछना गोदावरी बेशन में आपको जो नदी घाटियां वहाँ पर मिल जाएंगे आपको, इसके भंडार, और जहां पेटोलियम होता है, वहाँ वहाँ कुछ-कुछ भंडार जो है, इनके भी पाय जाते हैं, आप बिजली की बात करें, तो बिजली दोते हैं की होती है, एक हाइड्रो, बिजली और ऊश्मा इससे हम जो है, जब इनर्जी निकालते हैं, उर्जा निकालते हैं, तो उससे क्या होता है, भाप से तरबायन घुमती है, उससे बिजली बनती है, कोईला, CNG वगएरा, ये सब क्या हो जाती है, उसमा विद्दत हो जाती है, है न, चलिए, और हाँ, एक उसमें एक और है, अब बात कर लेते हैं, उर्जा के गैर परमपरावित सुरूत, गैर परमपरावित सुरूत के बारे में बात कर लेते हैं, अग गैर परमपरावित की हम बात करें, तो इसमें सबसे पहले क्या आएगा, परमार उर्जा, जो है, वो आएगी इसमें, परमार उर्जा क्या होत तो बाई और ज्यादा उर्जा निगलती है, तो ऐसे कुछ इनकी साइंस होती है, जब एटम्स का परवाडू का फ्यूजन जब होता है, विला जब होता है, तो इससे उर्जा निगलती है, और उस उर्जा को हम बिजली बनाने के लिए इस्तमाल करते हैं, लेकिन खतरना की भ आपको देखने को मिल जाएंगे, वहाँ पर दूप उची खासी आती है, गर्मी जादा पड़ती है, पवन उर्जा की हम बात करें, तो यह जो, बिसिकली जो, 30 छेत्र होते हैं, 30 छेत्र आपको पता है, हवाई ज्यादा चलती है, sea breezes, land breezes, है ना, और अब हवाई चलती है तो जिब हवा से क्या होता है, हवा से यह देखरो आप, यह पंके घूमते है, इनसे टरबाइन भी रोटेट होती है, उससे क्या मिनती है, उससे जो है, काइनेक्टिक इनर्जी से बिजली बनती है, हम बात कर लेते हैं, किसकी बाइयो गैस की, हम बात करें, तो बाइयो गै है खाने बनाने के लिए किसी और चीज के लिए मतलब उस वह एक उर्जा का सुरूत है ठीके जैसे आप देखो कि यह देख रहे हो आप एक जगा मिश्टूर करते रहते हैं और यहां पर एक पाइप लगा देते हैं यहां से गैस निकलती है उस गैस को जो हम इस्तमाल करते है ज्वारी की बात करें ज्वारी हूर्जा ज्वारी हूर्जा क्या होती है तो सुनो यह ज्वारी हूर्जा ज्वारी हूर्जा क्या होती है तो सुनो यह ज्वारी हूर्जा क्या होती है तो समुद्र का पानी है इसका लेवल बढ़ता रहता है गरता रहता है गरता रहता है तो उसको हम क्या बोलेते है जो अजाए, जायारी वोडेते है जासे जो हमारा चान, सूरज इसाडह रही चांड़ire ये घ्रैविटिविटी के कίοशिच करता तो अर्थ में ऐसा घ्रती सांहें ओना तो बहुत लुट में पानी होता, पानीりました अब इसको हम क्या इसमाल करते हैं उजा के सुरूत में इसमाल करते हैं जैसे बीच में जैसे मान की चलो हमने बान बना दिया है जैसे मान की चलो कहां किया है यह बहुत अच्छा एक्जामपल है बीच में क्या बना दिया बान बना दिया और यहाप हमने एक पंगुडी लगा यह क्या होगी फिर से पंक्षुडी गूमेगी, फिर से टरबाइन गूमेगी, और फिर से क्या मिलीगी, हमें बिजली मिलेगी, तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, हम इसको इसको इस्तमाल करते हैं, ठीक है न, अब लाश्ट बची बहुत आपी उचा, भूत आपी उचा क्या यह जो भाब निगलती है, इसको हम energy की तरे इस्तमाल करते हैं, ओर्जा की तरे इस्तमाल करते है, बिजली मिलती है इसको, तो इसको हमने क्या बोल दिया, इसको हमने भोल दिया, geothermal या फिर इसको बूत आपी ओरद ऑरजा, जवारी ओरजा को, हमारा पूरे चैप्टर है, यह फिनिश हो गया, डेटेल में पढ़ाया है मैंने, सब कुछ पढ़ाया है मैंने, और इसका एक क्लास ओल लगेगा, इसमें मैप मैं बता दूगा, लेकिन यह वन शॉट आपका हो चुका है, बागी मैप वाला जो पोर्शन है हम लाइव क्लास म करेंगे, ठीक है न, चले तो एंड करते हैं इस लेक्चर को, अब हम मिलेंगे अगली क्लास में, फिर एक बढ़िया से चैप्टर के साथ में तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, गुडबाई, टेक केर